Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. And आज है हमारा डे नंबर 37। जी हाँ गाइस, तो सबसे पहले बताना चाहूँगा, अभी तक अगर आपने मेरे बाकी जो प्रीवियस चैलेंजेस है उसको चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। प्लेलिस्ट का जो लिंक है मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। एंड हमारा world best JavaScript course part one, part two and then जो ecommerce है उसको भी चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिए, आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी। ऑलराइट गाइस, तो आज का वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल होने जा रहा है, क्योंकि अभी तक I guess हमने लाइक एक सिंपल जो इंटरेस्ट होता है राइट, बचपन में हमने बहुत पढ़ा है मैथ्स में एंड ये कंपनी में भी बहुत ही ज़्यादा काम आता है। एंड I guess ये वीडियो तो अभी तक का ये जो हमारा 100 डेज जो है ना गाइस, उसमें I guess top 5 में आता होगा एकदम सिंपलेस्ट में, ठीक है। सो, uh, देख लीजिए, write a function calculate simple interest that calculates this simple interest given the principal amount, rate of interest per annum and time in year. Simple. तो हमें सिंपल इंटरेस्ट फाइंड आउट करना है जहाँ पे we have this principal amount और रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास है एंड then हमारे पास टाइम इन ईयर्स है। तो गाइस सबसे पहले तो अब आपको ये जानना होगा कि आप इसको कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। उसके लिए we have a formula and without formula ये तो आप फिर कभी ज़िंदगी में कर ही नहीं पाओगे, है ना, समझ रहे हो। तो अब यहाँ पे बात यह जाती है कि यार बचपन में हमने जो पढ़ा वो तो कभी काम आया नहीं, तो काम आ गया। बचपन में जो हमने मैथ्स में पढ़ा था वो काम आ रहा है अब। तो now guys it's your chance. तो मैं चाहता हूँ कि pause the video right now and try it yourself. आप खुद से ट्राई कीजिए, जस्ट ये फाइंड आउट कीजिए कि वे सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है। सबसे पहले तो आपको फॉर्मूला फाइंड आउट करना होगा एंड वंस आप फॉर्मूला को फाइंड आउट कर ले तो then it will be easy for you कि आप उसको JavaScript पे कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं सिंपल इंटरेस्ट को मैं कर लेता हूँ कॉपी एंड मैं यहाँ पे चल देता हूँ, यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ what is the simple interest. तो यहाँ पे एक इमेज मुझे दिखाई दे रहा है जहाँ पे दिखा रहा है सिंपल इंटरेस्ट अगर आपको फाइंड आउट करना है then एक फॉर्मूला है that is principal amount into rate of interest into time divided by 100। अगर आप इस फॉर्मूले को यूज करते हो then guys आपको आपका सिंपल इंटरेस्ट मिल जाएगा। Alright, that's good, that's nice, you know. So, uh, यहाँ पे हम चलते हैं, सो कॉन्स्ट आपने देखा गाइस द मोमेंट हमें फॉर्मूला पता चल गया, अब आपको लग रहा होगा अरे यार ये तो बच्चों वाला है, लेकिन फॉर्मूला तो आपको मालूम ही नहीं था जो आपने बचपन में पढ़ा था। फिर समझ रहे हो, इसलिए मतलब माइंड साफ रखना जरूरी है। तो, uh, यहाँ पे we have a P R and then T, हम भी कुछ ऐसे ले लेते हैं, राइट। ऑलराइट, यहाँ पे हम चलते हैं, यहाँ पे मैं डायरेक्टली रिटर्न कर दूंगा इस कुछ इधर उधर एक्स्ट्रा करने की नीड नहीं है। What we can do is like इस तरीके से पहले एक ब्रैकेट में P into R into T and then divided by 100 कर देते हैं। एंड I guess इसको आप डायरेक्टली ऐसे भी रख सकते हो, या this is it. I guess ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल था हमारे लिए। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ मैं। अब अगर यहाँ पे रन करता हूँ एंड बूम गाइस सी, और आउटपुट is how much 150। And आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा आउटपुट कितना आना चाहिए था 150।
तो कैसा लगा कैसे था ना, बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड बहुत ही ज़्यादा ईजी इट जस्ट बिकॉज हमें फॉर्मूला पता चल गया एंड हमारा काम हो गया। बट अब इसका मतलब ये नहीं कि कल का वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल होगा या आने वाले वीडियो और भी ज़्यादा सिंपल होंगे। मैंने जस्ट फाइंड आउट किया, मैंने जस्ट चेकआउट किया ये देखने के लिए कि गाइस कितनों को ये फॉर्मूला मालूम था। जिनको मालूम था उनके लिए तो ठीक है, जिनको नहीं मालूम था एटलीस्ट अब पता तो चल गया ना आप एक सिंपल इंटरेस्ट कैसे फाइंड आउट कर सकते हो एंड कैसे आप JavaScript में उसको पुट कर सकते हो। ये मेन मकसद आज यही था कि कोई भी फॉर्मूला अगर हो मैथ्स में तो उसको आप इस तरीके से कितनी ईजिली JavaScript में राइट कर सकते हो, ठीक है। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड बिलीव मी कल का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि कल मैं डेट के ऊपर जाने वाला हूँ, डेट ऑब्जेक्ट्स। तो कल परसों तरसों तो अब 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 गाइस एक्चुअल में अब लेवल हम बढ़-, बढ़ाने वाले हैं, ठीक है। तब से हम बढ़ा ही रहते, बस आज का ही मैंने जानबूझ के ये रखा है ताकि फॉर्मूला को हम कैसे इंटीग्रेट या ऐड कर सकते थे वो दिखा सकूँ। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड, uh, आई होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। सबसे पहले तो ये जितने भी प्लेलिस्ट है, आई मीन प्लेलिस्ट में ये जो हमारा डे वन से लेके अभी तक ये जितना भी डे है, प्लीज़ जब भी फ्री टाइम मिले आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कुछ आपके मन में कोई क्वेश्चन हो जो आप चाहते हो जिसके ऊपर मैं वीडियो अपलोड करूँ तो वो भी प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा। And next target is 1 million subscriber guys, and बहुत जल्द मैं रिएक्ट सीरीज लेके आने वाला हूँ। आप चाहते हो ना रिएक्ट सीरीज बहुत जल्द है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। एंड, uh, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.